तो देखे इस चप्टर में जितने वरक्षिट हैं उन सभी के कोश्चन को सॉल्व कर लिया है अगर आप लोगोंने मेरी वीडियो नहीं देखिये तो मेरे चैनल के प्लेश में जाकर वीडियो देख सकते हैं या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक तो यहां देखिए हमारे पास है ए में 1 upon 3 minus 1 upon 9 तो इन्हें सब्ट्राइट करना है दो फ्रेक्शनल नंबर दिये गया है और इन्हें हमें सब्ट्राइट करना है तो देखो क्या है 1 upon 3 minus 1 upon 9 तो इन्हें सब्ट्राइट करना तो जानते हैं क्या करना होता है जो डिनोमिनेट में नंबर है उनका LCM ले लेते हैं तो 3 & 9 का LCM हमें क्या मिलेगा 9 मिलेगा ठीक है और 3 से 9 को डिवाइट करेंगे तो 3 से 9 को डिवाइट करेंगे हमें मिलेगा 3 और इस 3 से इसके numerator को मल्टिप्लाइ करेंगे तो देखो यहां 3 मिलता है माइनस फिर से 2nd fraction का जो डिवाइट करेंगे तो 1 मिलेगा और 1 को इसी के numerator 1 से मुल्टिप्लाइ करेंगे तो 1 मिलेगा ठीक है यहां 1 मिला अब देखो दोनों को सब्ट्रैक्ट करते हैं 3 माइनस 1 2 अपन 9 तो क्या अंसर में मिला 2 अपन 9 देखो किस a fraction is greater than 1 if कोई fraction 1 से बड़ा कब होगा ठीक है क्या है a fraction is greater than 1 if मतलब कि कोई fraction 1 से बड़ा कब होगा option में आपको देखना होगा कि क्या क्या option में दिया गया है first option है numerator equal to denominator ठीक है तो first में कहा गया है कि अगर कोई fraction का numerator and denominator दोनों equal होगा तो वो fraction क्या 1 से बड़ा होगा तो यहां देखो आप इसे ना जो भी option चार option हमें मिले हैं यहां example लेकर यहां पर देखेंगे हम लोग चेक करेंगे ठीक है तो मालो numerator हम 2 लेते हैं ठीक है तो denominator को भी 2 लेना होगा क्योंकि यहां equal कहा गया है ठीक है कोई भी number आप ले लो बट numerator and denominator दोनों equal होने चाहिए तो अगर numerator and denominator दोनों equal होंगे तो दोनों तो cancel हो जाएंगे 2 से 2 cancel होगा 1 times तो हमें क्या मिल रहा है देखो 1 तो यह इस तरह का जो option दिया गया है तो इससे जो हमें number मिलता है यह 1 है यह तो 1 के equal है तो यह fraction तो नहीं होगा है ना कहा गया fraction is greater than 1 कोई fraction 1 से बढ़ा कब होगा तो यह तो 1 से बढ़ा नहीं होगा इस तरह का fraction 2 upon 2 यह 4 upon 4 5 upon 5 इस तरह का fraction 1 के equal होगा, तो यह option तो नहीं होगा, second में है numerator less than denominator, क्या ऐसा fraction जिसका numerator, numerator जो है denominator से छोटा हो, तो माल लो कोई numerator में कोई number मैंने लिया 2, and denominator में denominator बड़ा होना जाहिए, ठीक है, numerator छोटा and denominator बड़ा, second option है, तो denominator को हम लोग रख लेते हैं, 4, अब देखो, 2 and 4, 2 से 4 cancel होगा, 2 times क्या आया, 1 upon 2, 1 upon 2 देखो, 1 से छोटा number है, तो यह option भी हमारा answer में नहीं होगा, third option है, numerator greater than denominator, तो माल लो, numerator upon denominator, numerator हम माल लेते हैं, माल लो 6 है, ठीक है, sorry, numerator बड़ा होना चाहिए, denominator से, यहाँ, माल लो, numerator हम लेते हैं, 16, ठीक है, और denominator, 8, क्योंकि numerator को बड़ा रखना है, option में आप देखो, numerator greater than denominator, numerator 16, बड़ा है, 8 से, अब 8 से 16 को cancel कर देंगे, 2 times, तो क्या मिल रहा है, देखो, हमें, 2 मिल रहा है, ठीक है, तो यहाँ देखो, इसमें जो, इस तरह का fraction, अगर जो होगा, numerator, denominator से बड़ा होगा, तो वो fraction 1 से बड़ा होगा, यहाँ, 2 आया है, अमारा answer, देखो, कहा भी गया है, a fraction is greater than 1, if, तो कोई fraction 1 से कब बड़ा होगा, जब numerator बड़ा होगा, denominator से, तो देखो, यहाँ, कोई ज़रूरी नहीं है, कि numerator में हम 60 ना denominator में 8 रखेंगे, तो ही वो fraction 1 से बड़ा होगा, कोई भी आप example ऐसा ले लो, जिसमें numerator बड़ा होना चाहिए, denominator से, कोई भी example ले लो, कोई और example हम रोग लेते हैं, मालो 7, denominator को छोटा रखना है, numerator से, मालो denominator 5 है, तो यह fraction भी आपका, जो है, 1 से बड़ा होगा, क्योंकि अगर आप 5 से 7 को डिवाइट करो, मालो 5 से हम 7 को तो यानि की, और remainder 1, remainder 2 हमारे पास रह रहा है, यानि की, यह fraction जो होगा, 7 upon 5, यह बड़ा ही होगा, किसी भी वे में, ठीक है, और fourth, तो हमारा correct answer, third होगा, ठीक है, third option में, fourth में है, numerator equal to 1, यहाँ देखो, denominator दिया ही नहीं गया, तो यह option तो आपको answer में मिलेगा ही नहीं, यह answer ह होगा, यह नहीं, ठीक है, तो हमारा इसमें correct answer होगा, numerator greater than denominator, okay, third है, हमारे पास, third question, 2 upon 3 of nr equal to 10 minutes, ठीक है, option में, देखो, क्या है, 40 minutes, 50 minutes, 60 minutes, 20 minutes, तो यहाँ तो इसे solve करना होगा, 2 upon 3 of nr, इसका मतलब, 2 upon 3 of nr, 2 upon 3 of nr means, 2 upon 3 of means, multiply nr, nr means 1r, ठीक है, 1r, तो 1r में कितने minutes होते हैं, 60 minutes होते हैं, आपको जानते होंगे, ठीक है, तो 1r means, यहाँ 60 minutes रख लेंगे हम लोग, अब देखो, 3 से 60 कैंसिल होगा, 20 times, ठीक है, अब देखो, 2 and 20, यह multiply होकर हमें मिलेगा, 40 minutes, यह किस option में देखो, 40 minutes हमारा first option में है, fourth में हमारे पास है, what number should be added to 8 upon 9 to get 9 upon 8, तो यहाँ देखो, क्या कहा गया है, 8 upon 9 में, क्या, कौन सा number हमें add करना चाहिए, कि हमें 9 upon 8 मिल जाए, ठीक है, तो देखो, इस तरह का question अगर आपको आए, कि किसी number में, क्या हम add करें, कौन सा number हम add करें, कि हमें यह मिल जाए, तो जो मिलना चाहिए हमें, to get 9 upon 8, ठीक है, यहाँ क्या मिलना चाहिए, to get 9 upon 8, तो जो number हमें मिलना चाहिए, उस से subtract कर देना है, first वाले number को, बस, आपको क्या करना है, जो number हमें मिलना चाहिए, उस से subtract करना है, first वाले number को, कहा गया न, what number should be added to 8 upon 9 8 upon 9 में हम क्या add करें कि हमें 9 upon 8 मिल जाए तो 9 upon 8 आपको इसमें result दिया गया है ठीक है, इसमें हम कोई भी न कोई number माल लो add करेंगे यहाँ 8 upon 9 है माल लो इसमें हमें कोई number add करना है तो यहाँ हम माल लेते हैं कि x add करेंगे ठीक है, इस number में हम 8 upon 9 में x add करेंगे तो हमें कौन सा number मिलना चाहिए, 9 upon 8 तो इस तरह का जब भी question आए तो जो मिलना चाहिए हमें number जो result हमें मिलना चाहिए इस से आपको subtract कर देना है first वाले number को ठीक है, आपका answer आजाएगा 9 upon 8 इस number से subtract करना है 8 upon 9 को अब यहाँ subtract करना easy है क्या करते है, 8 and 9 इन दोनों का calcium लेते हैं तो 8 and 9 का calcium आपको 72 मिलेगा अब 8 से 72 को डिवाइट करेंगे तो 8 से 72 को डिवाइट करेंगे तो हमें 9 मिलेगा और इस 9 से इसके numerator को multiply करेंगे तो 9, 9 into 9, 81 मैनस अब 9 से second fraction देखो गया second fraction का denominator 9 है 9 से 72 को डिवाइट करेंगे 8 टाइमस जाएगा और इस 8 को multiply करेंगे इसके numerator से 64 हमें मिला, ठीक है तो 64 यहाँ रख लेंगे अब देखो, अब दोनों को मैनस करेंगे, 81 minus 64 81 minus 64 तो यहाँ हमारे पास आएगा 17, ठीक है 17 upon 72 यह इसका अंसर होगा देखो, यह third option में 17 upon 72 next question हमारे पास है what fraction is the shaded portion देखो, shaded portion का आपको fraction बताना है, ठीक है उसे fraction में कैसे denote करेंगे तो यहाँ आप देखो, कितनी circle हमारे पास है 1, 2, 3, 3 circle है और सभी circle 4 equal parts में divide किये हुए है यहाँ देखो, 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 okay, and two circle ऐसे हैं जो पूरी तरह से shaded है तो जितने circle आपके पूरी तरह से shaded होंगे वो आपका hole होगा ठीक है, तो यह देखो whole number में होगा यहाँ देखो, two circle पूरी तरह से shaded है तो two आपका तो whole हो गया and इन्हें देखो, कितनी parts में divide किया गया है सभी circle को four parts में divide किया गया है 1, 2, 3, 4 है ना तो four आपका इसमें denominator होगा जितने parts में divide किया जाएगा वो आपका denominator होगा अब third circle में आप देखो कि one, two, three three parts ऐसे हैं जो shaded है और one unseded है तो आपको shaded part पुशा गया है तो बस जितने shaded है third circle में उससे आपको numerator में लिख देना है देखो third circle है उसमे one, two, three parts shaded है तो three आपका उपर आजाएगा ठीक है तो यह हमारा two, three upon four है यह option number four में यह answer है next question है find the sum हमें sum find करना है a में देखिए हमारे पास है seven plus one, one upon two plus nine upon five तो यहाँ देखो एक number ऐसा है जो mixed number है हमारे पास तो इसे fraction में change कर लेंगे seven plus two into देखो fraction में कैसे change कर लेंगे two and one multiply करेंगे two into one two और two plus one three three upon two plus यह nine upon five अब आप देखो हमारे पास two number fraction में है और seven क्या है seven fraction में नहीं है तो seven के नीचे हम one रख लेंगे कोई फर्क नहीं पढ़ता है आप one रख लो इसके नीचे ठीक है क्योंकि कोई भी number के नीचे अगर कुछ ना हो तो आपको माल लेना है कि वहाँ one है क्योंकि हमें देखो add करना है यहां तो अब क्या करेंगे देखो one two and five अगर इसका LCM अप लो तो अपका LCM मिलेगा ten ठीक है one two and five का LCM ten अब seven upon one यहाँ denominator one है one से हमें ten को divide करना है तो ten मिलेगा ठीक है छाब one से गर ten को divide करो 10 मिलेगा और इस ten को इसके numerator से multiply करना है तो seven into ten ठीक है seven से discord इस से multiply करना है 10 को plus second fraction three upon two है इसका denominator क्या है 22 इस two से 10 को divide करेंगे तो हमें क्या मिलेगा five and 5 को किसे multiply करना इसी के numerator से plus 5 से फिर तेको थर्ड जो फ्रेक्शन है इसमें denominator 5 है 5 से divide करना है 10 को तो 2 times होगा और इस 2 को multiply करना इसके numerator 9 से बस देखो 7 एं 10 7 इंट 10 70 प्लस 5 इंटो 3 15 प्लस 2 इंटो 9 18 पॉन 10 अब एड कर देते हैं 70 प्लस 15 70 प्लस 15 अपको मिलेगा 85 85 प्लस 18 हमें मिलेगा 103 अपन 10 यह इसका एंसर होगा ठीक है किसे मैं से सेकंड में भी करना यहां सभी हमें मिक्स नमबर में मिले executive सबी मिक्स नमबर में मिला हुआ ऐसे किया करेंगे ए चैंज कर लेंगे तो इंटो 2 14 4 plus 1 5 5 upon 2 4 into 1 4 4 plus 1 5 5 upon 4 plus 5 into 2 10 10 plus 4 14 upon 5 अब देखो 2 4 and 5 2 4 and 5 का LCM हम लेंगे तो LCM हमें मिलेगा 20 अब 2 से 20 को डिवाइट करेंगे तो डिवाइट करने से हमें 10 मिलता है 2 से 20 को डिवाइट करो तो 10 मिलेगा 10 इंटू इसका निमरेटर से मल्टिप्ला कर देंगे 10 को तो 5 ठीक है 10 इंटू 5 प्लस 4 से फिर 2nd जो फ्रेक्शन है 5 upon 4 4 से आपको डिवाइट करना है 20 को 5 टामस जाएगा और इस 5 को इसके निमरेटर से मल्टिप्ला कर देना प्लस फिर देखो 3rd फ्रेक्शन है 14 upon 5 इसके 5 से 20 को डिवाइट करना है 4 टामस जाएगा और 4 को 14 से मल्टिप्ला कर देना है अब नेक्स्ट देखो क्या है 10 इंटू 5 50 प्लस 5 इंटू 5 25 प्लस 4 इंटू 14 56 अपन 20 बस अब इन सभी को आड कर देना 50 प्लस 25 75 होगा 75 प्लस 56 और में में बिलेगा 75 और 56 131 अपन 20 इस का आंस हो गया कुश्यन नमबर 3 में देखो हमें सब्ट्रेक्ट करना है ठीक है ए में क्या करना है 4 1 अपन 2 फ्रॉम 6 4 1 अपन 2 को 6 से सब्ट्रैप्ट करना है एक सकेंड यहां देखिए हमने अभी सेकंड कोश्चन जो किया था find the sum इसमें देखो हमारा अंसर क्या है 103 अपन 10 थीक है तो यहां देखो फ्रेक्शन में मैंने अंसर को लिखा है रखा है है न इसे आप mix number में भी चेंज कर सकते हैं अगर चाहें तो तो इसे mixed number में घर हम Change करेंगे तो 10 i s e 103 2D को क्रेंगे 10 10 sü अगर आप 103 2D को करो तो 10 IgA, okay तो यह 10 को सिर्ट होगा denominator तो 10 ही रहे तो यह 10 of 10 x 10 is 10 ही रहे गा 10 से 103 को डिव हिंद करेंगे तो तो 100 पर हमारे गा वर 50द तब हमारा 3 तो 3 यह आफ अंसर राख सकते हैं है और mix number में भी second में भी हम देखो इसे कर लेते हैं change mix number में 20 से 131 को आपको divide करना होगा तो 6 times जाएगा 6 times जाएगा और 11 रहेगा remainder तो remainder तो चला जाता है numerator में and denominator 20 रहेगा दोनों में से कोई भी answer लिख सकते हैं अब इसमें चलते है question number 3 में तो यहां क्या करना है यहां हमें 4 1 upon 2 को subtract करना है 6 से ठीक है न क्या का गया 4 1 upon 2 from 6 तो from की बाद जो number रहेगा उससे आपको subtract करना है पहले बारे number को तो 6 अपको पहले आएगा and minus का sign देंगे 4 1 upon 2 अब देखिए 6 है minus 4 into 2 इसे दे को fraction में चेंज कर लेंगे 4 into 2 8 8 plus 1 9 upon 2 subtract कर देना है देखिए 6 के नमब 6 के नीचे कोई भी number नहीं है तो यहां हम 1 रख लेंगे अब देखिए 1 and 2 का LCM 2 आएगा और 1 से 2 को डिवाइट करेंगे तो 2 मिलेगा 2 into 6 12 minus 2 से 2 को डिवाइट करो 1 मिलेगा और 1 into 9 9 12 minus 9 3 3 upon 2 इसे भी आप मिक्स नमबर में चेंज कर सकते हैं 2 से 3 को डिवाइट करके 1 टाइमस जाएगा 2 into 1 2 और 1 रहेगा रिमेंडर में यह इसका answer होगा 2 1 upon 2 from 7 3 upon 5 तो यहां 2 1 upon 2 को subtract करना है 7 3 upon 5 से तो यह नमबर आपका पहले आएगा 7 3 upon 5 minus 2 1 upon 2 बस इसे देखें मिक्स नमबर में चेंज कर लेंगे यह मिक्स नमबर में तो है ही अमारे पास इसे फ्रैक्शन में चेंज कर लेंगे तो 5 and 7 35 होगा multiply होगे 35 plus 3 38 upon 5 minus 2 into 2 4 4 plus 1 5 5 upon 2 5 and 2 का LCM लेंगे यह 10 आएगा 5 से 10 को डिवाइट करने से 2 मिलेगा 2 into 38 2 into 38 हमें मिलेगा 76 minus 2 से 10 को डिवाइट करो 5 मिलेगा 5 into 5 25 minus करेंगे तो हमें मिलेगा 51 upon 10 तो हमें मिलेगा 51 तो यहां देखो सभी mixed number है यहां देखो यह mixed number और यह mixed number इन दोनों के बीच plus का sign है फिर उसके बाद यह minus का sign है तो यह दोनों number जो plus में है इन्हें क्या करना है पहले हमें एड़ कर लेना होगा जब भी आपको plus या minus यह दोनों एक साथ में दे तो आपको सबसे पहले plus वाला काम करना है तो यहां देखो दो फ्रेक्शन है और यह दोनों के बीच plus का sign है तो हमें इन दोनों को पहले एड़ करना होगा तो यहां देखे इसे चेंज कर लेते हैं पहले फ्रेक्शन में 5 x 2, 10 10 plus 3 13, 13 upon 5 plus 3 x 2 6, 6 plus 1, 7 7 upon 2 इसे ब्राकेट में कर लेते हैं minus 8 x 2, 16 16 plus 1, 17 upon 8 अब इन दोनों को आड़ कर लेंगे यह दोनों फ्रेक्शन जो हमारे पास है तो 5 and 2 कैल्सियम लेंगे 10 आएगा and 5 से 10 को divide करेंगे 2 times जाएगा ठीक है 2 times जाएगा और उस 2 से 13 को multiply करेंगे 2 x 13 plus 2 से 10 को divide करेंगे 5 आएगा हमारे पास 5 x 7 minus यह नमबर तो ऐसे है as it is यहां हम लोग निखलेंगे अब देखे 2 x 13 26 plus 5 x 7 5 x 7 हमें मिलेग 35 upon 10 minus 17 upon 8 अब यहां देखे हमें मिलता है 26 plus 35 यह दोनों add होकर 61 upon 10 minus 17 upon 8 अब देखो यहां भी आप इन दोनों को सब्ट्रेक्ट करेंगे तो यहां भी लेंगे 10 and 8 10 and 8 calcium हमें मिलेगा 40 और 10 से 40 को डिवाइट करेंगे 4 टाइमस जाएगा 4 x 61 minus 8 से 8 से 40 को डिवाइट करेंगे 5 टाइमस जाएगा 5 x 17 okay तो बाकी यहां हम लोग करते हैं देखिये 4 x 61 यहां देखो किया है 4 x 4 x 61 4 x 61 यहां हमें मिलेगा 240 4 x 61 244 minus 5 x 17 85 divided by 40 ok तो आप देखो इन दोनों को सब्ट्राइट करेंगे तो सब्ट्राइट करने से में मिलेगा 159 upon 40 तो आपका एंसर आ गया अब यहां देखो इसे मिक्स नंबर में भी चेंज कर सकते है 40 से 159 को divide करेगे तो यहां देखो डिवाइट कर लेते हम लोग 40 से 159 को देखो 3 टाइमस जाएगा तो 3 टाइमस जाएगा 120 माइनस करेंगे 9 आया 39 यहां देखिए हमारा डिनोमिनेटर तो 40 ही रहागा ठीक है और कोशिंट क्या है 3 और रिमेंडर 39 रिमेंडर आपका न्यूमेरेटर बन जाए गई यह इसका आंसर हो गया ठीक है तो आज हम कुस्टिन निंबर 4 तक स्टॉप करते हैं बागी के कुस्टिन को अम लोग नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे तो आप लोगों को वीडियो पसंद आए वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कर देना चैनल पर नहा है तो मेरे चैनल को सब्स्क्राइब कर लेना एंड बेल आइकन को प्रस करना ताकि मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकस्न आपको मिलती रहा है थैंक्यू